नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का DDNews पर। आप देख रहे हैं mid Day Prime, मैं हूं निखिल सिंह और अगले एक घंटे में हम बात करेंगे देश भर की तमाम बड़ी खबरों की। दुनिया भर में कौन कौन सी खबरों पर है सभी की निगाहें और क्या कुछ चल रहा है खेल और अर्थ जगत में, कुछ झलकियां फिल्म, कला और संस्कृति के क्षेत्र से भी। लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। parakram diwas पर देश कर रहा है नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नमन। संविधान सदन के सेंट्रल हॉल में PM Modi और लोकसभा अध्यक्ष समेत बाकी नेताओं ने नेताजी को दी श्रद्धांजलि। आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर मनाया जा रहा है parakram diwas. parakram diwas समारोह में शामिल होंगे PM Modi. लाल किला परिसर में इकतीस जनवरी तक देश की समृद्ध विरासत के होंगे दर्शन। आम लोगों के लिए खुला राम मंदिर, दर्शन पूजन के लिए उमड़े श्रद्धालु। चार हजार संतों का समूह भी पहुंचा अयोध्या धाम। भीड़ नियंत्रण के लिए मंदिर के बाहर सुरक्षाकर्मी तैनात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज राष्ट्रीय बाल पुरस्कार पाने वाले बहादुर बच्चों से करेंगे मुलाकात। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कल उन्नीस वीर बच्चों को किया था सम्मानित। गृह मंत्री अमित शाह ने गांधीनगर में डिजिटल फॉरेंसिक में उत्कृष्टता केंद्र और व्यावहारिक फॉरेंसिक पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का किया उद्घाटन। कहा, भारत की न्याय प्रणाली विश्व की सबसे आधुनिक न्याय प्रणाली होगी। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ई डी का एक और समन। जमीन घोटाला मामले में सत्ताईस से इकतीस जनवरी तक पेश होने को कहा। उत्तर भारत में शीतलहर और कोहरे का सितम। मौसम विभाग ने कहा, अगले तीन दिन तक नहीं मिलेगी कड़ाके की ठंड से राहत। दिल्ली आने वाली अट्ठाईस ट्रेनों का देरी से संचालन। और सबसे पहले बात करते हैं बड़ी खबरों पर डालेंगे नजर। अयोध्या धाम के राम मंदिर में रामलला की मूर्ति में प्राण प्रतिष्ठा के बाद आज मंदिर को आम लोगों के लिए खोल दिया गया है। आधी रात से दर्शन के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी है। मंदिर के पट खुलते ही लोग प्रभु के दर्शन के लिए आतुर हो गए हैं।
प्राण प्रतिष्ठा के बाद आज सुबह पहली बार मंदिर में आरती की गई। प्रभु श्री राम की नगरी में चारों तरफ केसरिया ध्वज लहरा रहे हैं। लोग पवित्र सरयू में डुबकी लगा रहे हैं और जय श्री राम का उद्घोष गूंज रहा है। करीब पाँच सौ साल के इंतजार के बाद नवनिर्मित भव्य और दिव्य श्री राम जन्मभूमि में कल दोपहर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में हुए प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद की आज पहली सुबह श्री राम जन्मभूमि के आसपास पांव रखने की जगह नहीं थी। ऐसा लग रहा है कि आस्था और विश्वास का संगम हो रहा है। पहली पाली में अभी साढ़े ग्यारह बजे तक दर्शन हुए हैं और उसके बाद दूसरी पाली में दोपहर दो बजे से शाम साढ़े छह बजे तक दर्शन का समय निर्धारित किया गया है। भक्तों की संख्या बढ़ने पर दर्शन की अवधि को बढ़ाया जा सकता है। भारी भीड़ को देखते हुए मंदिर के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। आज शाम तक कैटमरीन बोट वाटर मेट्रो के भी यहां पहुंचने की संभावना है।
भक्तों का समूह इस प्रकार से पूरे अयोध्या में भरा हुआ है और जय श्री राम के नारे जो लग रहे हैं वो एकदम अयोध्या, दिव्य अयोध्या, त्रेता युगी अयोध्या जैसी दिखाई पड़ रही है। इसी आज पहला दिन का जो दर्शन है, अभी भी इतने लोग वहाँ पर उपस्थित हैं कि इनके आज दिन चलेगा, कल चलेगा। मैं समझता हूँ कि आज भी दर्शन सभी लोग नहीं कर पाएंगे और कल भी इसी प्रकार से चलेगा, ये दो चार दिन चलता रहेगा। और राम मैं दिखाई दे रहा अयोध्या, इसलिए ऐसे अयोध्या को देखने लायक है और बहुत ही दिव्य है, बहुत ही सुंदर है।
और अयोध्या धाम में भगवान श्री राम लला के प्राण प्रतिष्ठा से जुड़े अनुष्ठान की बात अगर करें तो इसका वीडियो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने साझा किया है। कल जो प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम हुआ और पीएम ने इस वीडियो में भक्तों की भावनाओं से लेकर कार्यक्रम में शामिल हुई हस्तियों की प्रार्थनाएं और भावुकता को भी प्रदर्शित किया है। वीडियो की शुरुआत में ही अयोध्या के भव्य मंदिर पर पुष्प वर्षा दिखाई गई है, जिसके बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाथों में पूजन सामग्री लिए मंदिर के अंदर गर्भगृह में प्रवेश करते दिखे। इस वीडियो में पीएम को रामलला के सामने अनुष्ठान करते देखा जा सकता है। इतना ही नहीं, प्राण प्रतिष्ठा के दौरान बाहर जुटी मनोरंजन, खेल, उद्योग, राजनीति जगत की बड़ी हस्तियों को भी वीडियो में दिखाया गया है।
इसमें सबसे पहले साध्वी रितंबरा को भावपूर्ण प्रार्थना करते हुए देखा जा सकता है। इसके बाद अभिनेता अनुपम खेर, योग गुरु रामदेव, बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री को दिखाया गया है। इसके अलावा PM Modi खुद हाथ फैलाकर जगत गुरु रामभद्राचार्य से भी मिले। वीडियो में रजनीकांत और सचिन तेंदुलकर को साथ बैठे देखा गया। सोशल मीडिया एक्स पर साझा किए गए इस संदेश में पीएम ने कहा कि कल बाईस जनवरी को हमने अयोध्या में जो देखा वो आने वाले वर्षों तक हमारी स्मृतियों में अंकित रहेगा।
सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए। ये क्षण अलौकिक है, ये पल पवित्रतम है। हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं, विनय का भी है। राम आग नहीं है, राम ऊर्जा है। राम विवाद नहीं, राम समाधान है। राम सिर्फ हमारे नहीं है, राम तो सबके हैं। राम भारत की आस्था है, राम भारत का आधार है, राम भारत का विचार है, राम भारत का विधान है, राम भारत की चेतना है, राम भारत का चिंतन है, राम भारत की प्रतिष्ठा है, राम भारत का प्रताप है, राम प्रवाह है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है।
ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भारत के उत्कर्ष का, भारत के उदय का। ये भव्य राम मंदिर साक्षी बनेगा भव्य भारत के अभ्युदय का, विकसित भारत का।
और अयोध्या धाम में भगवान श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा समारोह की दिव्यता और भव्यता को देश दुनिया तक पहुंचाने के लिए दूरदर्शन ने मेगा कवरेज की, ताकि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का सजीव प्रसारण देश दुनिया में पहुंचाया जा सके। इस प्रसारण के दौरान दूरदर्शन की व्यूअरशिप में जबरदस्त उछाल देखने को मिला। इस भव्य समारोह को यूट्यूब पर एक करोड़ से ज्यादा व्यूज मिले हैं। दूरदर्शन के चालीस से अधिक कैमरा सेटअप विशेष तौर पर मंदिर परिसर और प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए लगाए गए थे। श्री राम मंदिर के अंदर की मनमोहक तस्वीरें सिर्फ दूरदर्शन के माध्यम से ही दुनिया भर में पहुंची। डीडी की LIVE फुटेज को पूरी तरह से फोर के में शूट किया गया था। पिछले वर्ष हुए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बाद ये दूसरी बार है कि फोर के में शूट हुए कार्यक्रम को लेकर डीडी ने एक नया कीर्तिमान स्थापित किया। वहीं मंदिर का विहंगम दृश्य दर्शकों तक पहुंचे, इसके लिए क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल प्लेटफॉर्म्स को भी फीड शेयर की गई थी। कार्यक्रम के पल पल की खबर दर्शकों तक पहुंचाने के लिए प्रसार भारती के रेडियो, Twitter और Facebook सहित डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर भी LIVE प्रसारण रखा गया था। तो अयोध्या धाम अभी भी पूरी तरह से राममय है। कल का जो प्राण प्रतिष्ठा समारोह हुआ उसके बाद आज श्री राम मंदिर में रामलला विग्रह के दर्शन करने के लिए भक्तों की अपार भीड़ जुटी हुई है। हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्रा अयोध्या से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। क्या कुछ तस्वीरें आप हमारे साथ साझा करेंगे, क्या कुछ दिखाएंगे? अयोध्या राममय हो चुकी है। शैलेंद्र।
देखिए निखिल, हम जानते हैं कि सुबह सात बजे दर्शन शुरू हुआ था और उससे पहले ही हमने देखा कि भारी भीड़ मुख्य द्वार पर जमा हुई थी और जब ये दर्शन खत्म हुआ उसके बाद ये ऐलान किया जा रहा है कि दूसरी पाली में जब दर्शन होना है तो तभी लोग राम मंदिर की तरफ जाएं, उससे पहले भीड़ ना बढ़ाएं। ये प्रशासन एक तरह से अपील कर रहा है। जो दर्शनार्थी आए हैं, जो भक्त आए हैं, तब तक हम देख रहे हैं कि सरयू घाट पर भारी भीड़ है। इस वक्त देखिए ये सारे लोग ये स्नान करके आए हैं, इंतजार कर रहे हैं कि अब जब ढाई बजे से फिर से दर्शन शुरू होगा तब वो जाएंगे रामलला के दर्शन करने। आप गोरखपुर से आए हैं, स्नान कर चुके हैं सरजू माँ का, अब जा रहे हैं,
श्री राम
इंतजार है कि यहाँ पर रामलला के दर्शन करेंगे।
दर्शन करने के लिए श्री राम लला की दर्शन प्रतान प्राण प्रतिष्ठा जो हुई है उसे दर्शन करने हम लोग जा रहे हैं और बहुत ही उत्साहित हम लोग हैं और बहुत ही जो भावुक हैं दर्शन करने के लिए। और हम जो है नरेंद्र मोदी जी को जो है धन्यवाद करते हैं, कैसे जो है अनमोल रतन हमारे देश को मिले हैं श्री माननीय नरेंद्र मोदी जी जो है।
आप बताइए कि आप कह रहे हैं कि अब सरजू मैया की आपने चरण स्पर्श की, अब इंतजार है कि प्राण प्रतिष्ठा के बाद, भगवान रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद आज दोपहर बाद आपको दर्शन मिले,
हाँ, अभी अब जा रहे थोड़ी देर में दर्शन करने के लिए। अभी तो फाटक बंद है, अब कुछ देर में जाएंगे दर्शन करेंगे। बहुत अच्छा लग रहा है इधर आके,
क्या भाव आ रहे हैं?
बहुत अच्छा लगा, मन में बहुत खुशी उल्लास है।
बहुत ही अच्छा, बहुत
इससे पहले भी आप अयोध्या आई होंगी और अब
अब आए, अभी कुछ ज्यादा उत्साह है मिलने के।
आप तो चौगनी हो गई, चौगनी हो गई।
तो क्या कह आप क्या कहना चाह रहे हैं?
कि हम कहना चाह रहे हैं कि हम रामलला का प्रतिष्ठा हो गए हैं तो हम बहुत खुश हैं कि इनका प्रतिष्ठा हो गई है और हम लोग इतना खुश हैं कि हम बता भी नहीं सकते हैं।
कहना चाह रहे हो आप क्या?
हम लोग कल दीपावली मनाए, इतना अच्छा इतना अच्छा लगा जैसे दोबारा दीपावली। अब हमेशा हम लोगों को बाईस जनवरी को दो बार दीपावली मनाना है राम की खुशी में।
आप भी कुछ कहोगे? <laughs> तो इस तरह से देखिए, अगर आप आए जरा बताएं इधर कि आप दर्शन कर चुके हैं या कि दर्शन करने के इंतजार में है, क्योंकि सुबह दर्शन हुआ, अब इस वक्त थोड़ी देर के लिए दर्शन रोक रोका जाता है, दूसरी पाली में दर्शन होता है, तो जब ढाई बजे से शुरुआत होगी तो क्या भाव आ रहे हैं, क्योंकि कल ही प्राण प्रतिष्ठा हुई है भगवान राम की।
अभी हम लोग आए सुबह, कल से हम लोगों की तैयारी थी कि सुबह सात बजे पट खुलेंगे तो हम लोग दर्शन करेंगे, और आए यहाँ पर भगवान प्रभु राम के दर्शन हुए। बहुत ही सुंदर अनुभूति के साथ हम लोगों ने दर्शन किए और बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर। अयोध्या हम पहले भी आ चुके हैं जब हमारे रामलला एक टेंट में थे, और आज उसके बाद जब हम उनको महल में देख रहे हैं तो बहुत ही सुंदर अनुभूति हो रही है।
देखिए, बहुत महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही है कि पहले भी अयोध्या आई है जब रामलला टेंट में थे, आज जब रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो चुकी है, भव्य मंदिर में वो स्थापित हो चुके हैं, इन्होंने दर्शन किया है उसके बाद पहली बार, तो वो भाव आ रहे हैं, लोग भावुक हो रहे हैं, श्रद्धा से नमन हो रहे हैं।
जी
क्या कह रहे हैं दादा?
जी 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 शैलेंद्र,
है वो तेलुगु में तेलुगु में बोल सकते?
नहीं दादा, आप हिंदी में अंग्रेजी में, आप इधर आइए, आप बताइए, आप इधर इधर
हाँ, बोल दे बोल दे हिंदी में बोल देंगे।
बताएं आप।
हमें बहुत अच्छा लगा अयोध्या आके। रामलला का दर्शन अभी किए नहीं है, करने जा रहे हैं, ढाई बजे करेंगे। और जो बहुत अच्छा लगा, मोदी योगी की धन्यवाद हो, हमारा देश उज्जवल किए।
आप कहाँ से आए हैं?
मैं लखनऊ से आया हूँ। जब हम इससे पहले भी अयोध्या आए थे तो ये अयोध्या की जो रोड थी एक बुझी बुझी सी लगती थी, क्योंकि तब रामचंद्र जी हमारे टेंट में विराजमान थे, तो अयोध्या में वो रौनक नहीं थी। लेकिन आज जब वो अपने एक्चुअल जगह पर जब पहुंच गए हैं, गर्भगृह में पहुंच गए हैं, तो आज उसकी रौनक ही देखते बन रही है।
बिल्कुल राममय हो चुकी है अयोध्या।
तो बिल्कुल देखिए, अयोध्या रौनक दिख रही है पूरी अयोध्या में और दरअसल ये दिखाता है कि भक्ति में अयोध्या है, राम।
जो जो भक्तगण हैं उनके आस्था का सैलाब उमड़ रहा है और निश्चित तौर पर जो प्रशासनिक व्यवस्थाएं हैं उनको भी बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा होगा, क्योंकि जितनी अपार भीड़ उमड़ी है उनको मैनेज करने के लिए निश्चित तौर पर जो सुरक्षाकर्मी हैं उनको उससे दो चार होना पड़ रहा होगा। व्यवस्था ठीक की जा रही होगी, ऐसा मुझे उम्मीद है। फिलहाल बहुत शुक्रिया इस तमाम बातचीत के लिए शैलेंद्र। और रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा। ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे तो कुछ अन्य राष्ट्रीय खबरों पर नजर डालेंगे।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं,
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
लेकिन ये पाइप चलेगा।
फिनोलेक्स पाइप्स, पीढ़ियां बदलेंगी, पाइप नहीं।
आपका विश्वास हमारी शक्ति, आपके सुनहरे सपनों के लिए समर्पित। कैनरा बैंक उत्पादों की शानदार कड़ी, आपके लिए आपके साथ। Canara Bank, together we can.
Payment fail. Payment fail? लेकिन पैसे तो कट गए। गई मेरी मेहनत की कमाई।
हो जाएगी भरपाई, चिंता मत कर मेरे भाई। अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन फेल हो जाए और अकाउंट से पैसे कट जाएं, तो बैंक समय से पैसे लौटा देगा, वरना कॉम्पनसेशन का है प्रावधान। नहीं तो आर बी आई के ऑम्बुड्समैन को शिकायत करें आप।
Your bill.
मेरी फीस। आर बी आई कहता है
जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
शराब, धूम्रपान या नशीली दवाइयों को ना कहने में असमर्थ हैं? सहायता प्राप्त करने के लिए टेलीमानस के एक चार चार एक छह पर कॉल करें।
और स्वागत है आपका ब्रेक के बाद। और अब नजर डालते हैं कुछ अन्य राष्ट्रीय खबरों पर।
आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की एक सौ अट्ठाईसवीं जयंती पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, राज्यसभा के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे समेत अन्य नेताओं ने संविधान सदन के सेंट्रल हॉल में पुष्पांजलि अर्पित की। आज parakram diwas पर पीएम ने लोगों को शुभकामनाएं दी और कहा कि आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर हम उनके जीवन और साहस का सम्मान करते हैं। हमारे देश की आजादी के प्रति उनका अटूट समर्पण प्रेरणा देता रहेगा। प्रधानमंत्री ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर आधारित एक वीडियो भी साझा किया है।
भारत मां के वीर सपूत नेताजी सुभाष की जन्म जयंती है। देश parakram diwas के रूप में इस प्रेरणा दिवस को मनाता है। नेताजी सुभाष, जिन्होंने हमें स्वाधीन और संप्रभु भारत का विश्वास दिलाया, जिन्होंने बड़े गर्व के साथ, बड़े आत्मविश्वास के साथ, बड़े साहस के साथ अंग्रेजी सत्ता के सामने कहा था, मैं स्वतंत्रता की भीख नहीं लूंगा, मैं इसे हासिल करूंगा। जिन्होंने भारत की धरती पर पहली आजाद सरकार को स्थापित किया, उन्होंने मातृभूमि के कण कण को अपना सब कुछ माना था। उन्होंने भारत मां की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया था। देश का ऐसा कोई हिस्सा नहीं है जो नेताजी को नमन न कर रहा हो, उनकी विरासत को संजो न रहा। सभी देशवासियों को parakram diwas की अनेक अनेक शुभकामनाएं।
और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की है। राष्ट्रपति ने एक्स पर लिखा, parakram diwas के रूप में मनाई जा रही नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर मैं अपनी सादर श्रद्धांजलि अर्पित करती हूं। स्वतंत्रता के लक्ष्य के लिए असाधारण प्रतिबद्धता प्रदर्शित की थी। उनके अद्वितीय साहस और करिश्माई व्यक्तित्व ने भारतवासियों को औपनिवेशिक शासन से लड़ने के लिए, निडरता से लड़ने के लिए प्रेरित किया। उनके ओजस्वी व्यक्तित्व का हमारे के निर्भीक नेता जी सुभाष चंद्र बोस ने को उनकी जयंती पर स्मरण करता हूं। उनकी जयंती parakram diwas के रूप में मनाई जाती है। भारत की स्वतंत्रता के प्रति उनकी अदम्य भावना और अटूट प्रतिबद्धता हम सबको प्रेरित करती रहती है। आज़ादी आज़ादी के लिए नेताजी का आह्वान, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, जैसे शक्तिशाली शब्दों में समाहित है, जो इतिहास में आज़ादी के सिंहनाद के रूप में गूंजता है। ये दिन भारत को सर्वोपरि रखने और एकजुट, समृद्ध और स्वतंत्र भारत की दिशा में अथक प्रयास की याद दिलाता है। और रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाइएगा, जल्द हाजिर होंगे।
गोल्डी छोले मसाले, जहां जाएं रिश्ते बनाएं।
जहां जाए रिश्ते बनाए, गोल्डी मसाले।
आपका विश्वास हमारी शक्ति, आपके सुनहरे सपनों के लिए समर्पित केनरा बैंक उत्पादों की शानदार कड़ी, आपके लिए आपके साथ। Canara Bank, together we can.
ये नया भारत है, कभी हंसता कभी हंसाता है, हिसाब का पक्का है, इस भारत की अलग ही पहचान है।
जियो पे पर प्राप्त हुए।
जुड़े नए भारत से, जियो भारत से।
लेकिन ये पाइप चलेगा।
फिनोलेक्स पाइप्स, पीढ़ियां बदलेंगी, पाइप नहीं।
बेहद अहम ये खबर आ रही है।
Breaking News की रेस से हटकर हम लेकर आते हैं आपके लिए सार्थक, सकारात्मक और प्रेरणादायी खबरें।
खबरें सिर्फ हादसे नहीं होते, खबरें अच्छी भी होती हैं
जो देती हैं हौसला, बढ़ाती हैं आत्मविश्वास। मुश्किल वक्त में भी जब लोगों ने दिखाया कुछ कर गुजरने का जज्बा,
हम लेकर आते हैं अपने इस खास कार्यक्रम में आम लोगों के जज्बे की कहानियां।
देखिए मेरे साथ गुड न्यूज जज्बा इंडिया का।
स्वच्छता सबसे पहले तो हमें ही से चालू होगा ना, अपने घर को हम ही साफ करेंगे ना, सरकार आके थोड़ी करेगी, सरकार तो बाहर का करेगी। तो हम अपने घर आसपास की सफाई की जिम्मेदारी हमारी ही है।
अपना शौचालय खुद साफ करने में कोई शर्म नहीं होनी चाहिए। मैं चाहता हूं कि देश का हर व्यक्ति नागरिक स्वच्छता वॉरियर हो जाए।
हाय, मैं हूं नवाजुद्दीन सिद्दीकी। जुड़िए DDNews की मुहिम स्वच्छता वॉरियर से।
जुड़िए DDNews की पहल स्वच्छता वॉरियर से।
आप DDNews के तहत अपने आप को इससे जोड़ सकते हैं और बनिए स्वच्छता वॉरियर।
नमस्कार, मेरा नाम है श्वेता बासु प्रसाद। मैं सपोर्ट करती हूँ डीडी के इनिशिएटिव स्वच्छता वॉरियर को।
दूरदर्शन डीडी का जो मूवमेंट है वो सारा हिंदुस्तान इसमें जुड़ जाए। आप लोग हैं स्वच्छता वॉरियर, DDNews के इस मुहिम से जुड़िए और हमारे देश को स्वच्छ बनाइए।
क्या आप हैं स्वच्छता वॉरियर? प्लीज DDNews से जुड़िए।
Hi, my name is Kartiki Gonsalves and everyone is a Swachhata warrior.
Break के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। और नेताजी की जयंती पर हर साल की तरह इस बार भी parakram diwas मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किला परिसर में होने वाले parakram diwas समारोह में आज हिस्सा लेंगे। parakram diwas आज से नौ दिन तक इकतीस जनवरी तक चलेगा। पीएम आज के कार्यक्रम के दौरान भारत पर्व का भी शुभारंभ करेंगे। यह गणतंत्र दिवस झांकी और सांस्कृतिक प्रदर्शनों के साथ देश की समृद्ध विविधता को दिखाएगा। इसमें छब्बीस मंत्रालयों और विभागों के प्रयास शामिल होंगे। इसमें नागरिक केंद्रित पहलों पर प्रकाश डाला जाएगा। वोकल फॉर लोकल, विविध पर्यटक आकर्षण को विशिष्ट रूप से दिखाया जाएगा। संस्कृति मंत्रालय के अनुसार प्रोजेक्शन मैपिंग के माध्यम से लाल किले को एक कैनवस में परिवर्तित किया जाएगा। कार्यक्रम में आज़ाद हिंद फौज के फौज के योद्धाओं को भी सम्मानित किया जाएगा। मंत्रालय ने कहा कि दर्शकों को पुरातत्व कार्यशाला और अत्याधुनिक तकनीक का अनुभव मिलेगा। आयोजन में दर्शकों का प्रवेश निःशुल्क होगा। और गुजरात के गांधीनगर में राष्ट्रीय फॉरेंसिक विज्ञान विश्वविद्यालय और भारतीय अपराध विज्ञान सोसाइटी के पांचवें अंतर्राष्ट्रीय और चौवालीसवें अखिल भारतीय अपराध विज्ञान सम्मेलन को संबोधित किया केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने। इस संबोधन के दौरान उन्होंने कहा कि I P C और सी आर पी सी के नए परिवर्तन परिवर्तित कानून समय पर न्याय और अपराधों पर अंकुश लगाने के प्रति सरकार की प्रतिबद्धता को साफ दर्शाते हैं।
डेढ़ सौ साल पुराने तीनों क्रिमिनल जस्टिस के मूल कानून I P C, C R P C और एविडेंस लॉ को स्क्रैप कर कर नए कानूनों को इंट्रोड्यूस कर चुका है। और संयोग की ही बात है कि तीनों कानून में जो प्रमुख मुद्दे हैं उसमें दो मुद्दे इसी कॉन्फ्रेंस से जुड़े हुए हैं।
एक तो समय पर न्याय मिले और दूसरा सजा करने के दर को बढ़ाकर अपराधों पर लगाम लगाना।
और गृह मंत्री ने कहा कि तीन नए कानूनों से ईज ऑफ पुलिसिंग और ईज ऑफ जस्टिस के जरिए देशवासियों को लाभ मिलेगा।
पुलिसिंग और ईज ऑफ जस्टिस, ये दो शब्द अभी हमारे देश में इंट्रोड्यूस नहीं हुए हैं। मैं मानता हूं कि ये तीन कानूनों से ईज ऑफ पुलिसिंग और ईज ऑफ जस्टिस, ये दोनों शब्द प्रचलन में भी आएंगे और इसका फायदा भी देश की जनताओं को मिलेगा।
और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा ने गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल और गुजरात भाजपा के अध्यक्ष सी आर पाटिल के साथ गांधीनगर लोकसभा चुनाव कार्यालय का उद्घाटन किया। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा ने कहा कि उन्हें विश्वास है कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव में बीजेपी की बड़ी जीत होगी और पार्टी प्रधानमंत्री समेत यशस्वी होगी।
मुझे विश्वास है, अटूट विश्वास है कि इस बार दो हज़ार चौबीस में भी गुजरात की जनता प्रधानमंत्री मोदी जी को फिर से आशीर्वाद देकर छब्बीस आउट ऑफ छब्बीस सीटों में विजयश्री हासिल कराएगी और देश को प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में विकसित भारत, सामर्थ्य भारत, सक्षम भारत इस ओर ले जाने में हम सब लोग अपना योगदान करेंगे उनके नेतृत्व में। और गुजरात हमेशा आगे रहा है, इस बार भी वह नंबर वन पर रह कर के इसमें अपनी पूरी भूमिका अदा करेगा।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दो हज़ार चौबीस से सम्मानित उन्नीस असाधारण प्रतिभावान बच्चों से मुलाकात करेंगे। प्रधानमंत्री आज इन बहादुर बच्चों के पास के साथ संवाद करेंगे। पुरस्कार विजेता बहादुर बच्चे छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस परेड में शामिल होंगे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कल शाम राष्ट्रपति भवन में इन बहादुर बच्चों को सम्मानित किया। पुरस्कार विजेता बच्चों को कला और संस्कृति, बहादुरी, नवाचार, सामाजिक सेवा और खेल के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के लिए देश के सभी क्षेत्रों से चुना गया था। पुरस्कार विजेताओं में दो आकांक्षी जिलों सहित अठारह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से नौ लड़के और दस लड़कियां शामिल हैं। राष्ट्रपति मुर्मू ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार दो हज़ार चौबीस को छह श्रेणियों, कला और संस्कृति के लिए सात, बहादुरी के लिए एक, नवाचार के लिए एक, विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए एक, सामाजिक सेवा के लिए चार और खेल समय में पांच पुरस्कार प्रदान किए।
विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने अपने नाइजीरियाई समकक्ष यूसुफ तुगर के साथ भारत और नाइजीरिया के संयुक्त आयोग की छठी बैठक की और इसकी सह अध्यक्षता की। बैठक में दोनों देशों के बीच ऊर्जा, बिजली, नवीकरणीय ऊर्जा, परिवहन, स्वास्थ्य सेवा, फिनटेक, कृषि और सुरक्षा के क्षेत्रों में अवसरों पर भी चर्चा की गई। बैठक में दोनों के बीच आर्थिक सहयोग, विशेषकर व्यापार और निवेश के विस्तार पर गौर किया गया। बैठक के बाद विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा कि दोनों देशों ने लोगों के बीच आपसी संपर्क, ऊर्जा, गतिशीलता और वाणिज्य दूतावास संबंधी मामलों में सहयोग समेत कई क्षेत्रों में प्रयासों को मजबूत करने पर सहमति जताई।
One of the agreements we signed was on solar energy. Uh, so we will see much more cooperation in the field of green and clean growth. Secondly, uh, you know, Nigeria and India, we both face big health challenges. How do we make medicines, health facilities uh, affordable and accessible? We discussed transportation. You know, how can we work together uh, on transportation, on, ener- on other forms of energy, on security. Uh, and so uh, on, on investments on technology of various kinds, we are even looking at uh, how do we use uh, digital technology for cashless payments between our two countries.
और बिहार में बड़ी सियासी हलचल हुई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मंगलवार को अचानक बिहार के राज्यपाल से मिलने राजभवन पहुंच गए। इस मुलाकात के दौरान नीतीश के साथ जनता दल यूनाइटेड के वरिष्ठ नेता और मंत्री विजय चौधरी भी थे। राजभवन पहुंचने से पहले सीएम नीतीश एक सरकारी कार्यक्रम में शामिल हुए थे। यहां से वो सीधे राजभवन पहुंच गए। बताया जा रहा है कि करीब चालीस मिनट तक सीएम नीतीश कुमार की राज्यपाल के साथ बैठक चली। हालांकि नीतीश किस बारे में बात करने के लिए राज्यपाल के पास पहुंचे हैं, ये फिलहाल स्पष्ट नहीं है। ऐसी अटकलें लगाई जा रही थी कि नीतीश कुमार नया गठबंधन बनाने के लिए इस्तीफा दे सकते हैं, लेकिन राजभवन के सूत्रों ने ऐसी अफवाहों का खंडन किया है और कहा है कि बैठक मुख्य रूप से पांच फरवरी से शुरू होने वाले बजट सत्र की शुरुआत में राज्य विधानमंडल में राज्यपाल के भाषण पर चर्चा के लिए थी। सीएम के साथ संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी भी थे। इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने राजधानी पटना में आजाद हिंद फौज के संस्थापक महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर आयोजित राजकीय समारोह में उनकी आदमकद प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की और उनके बा, और उसके बाद वे सीधे राजभवन जा पहुंचे।
और जमीन घोटाला मामले में ई डी ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक बार फिर समन भेजा है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ई डी ने सोमवार को सी एम को पत्र भेजकर सत्ताईस जनवरी से इकतीस जनवरी के बीच पूछताछ की तारीख बताई है। सूत्रों के अनुसार ई डी सोरेन से अभी कुछ और सवालों के जवाब जानना चाहती है। आठवें समन के बाद बीस जनवरी को सी एम आवास में करीब सात घंटे तक भारी सुरक्षा के बीच सी एम से पूछताछ हुई थी। सी एम हेमंत सोरेन को ई डी का ये नवा समन है। ई डी के अनुसार ये जांच झारखंड में माफिया द्वारा भू स्वामित्व में अवैध परिवर्तन के एक बड़े गिरोह से जुड़ी है। मामले में अब तक चौदह लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। और प्रवर्तन निदेशालय ने हुडा में घोटाले से जुड़े धन शोधन मामले की जांच के लिए आज चंडीगढ़, मोहाली और पंचकुला में कई स्थानों और हिमाचल प्रदेश में एक स्थान पर छापेमारी की। ये जांच धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत दर्ज ई डी के एक मामले से संबंधित है, जो हुडा में सत्तर करोड़ के फर्जी रिफंड घोटाले से जुड़ी हुई है। हुडा को अब हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के नाम से जाना जाता है। हुडा के छह अधिकारियों की भूमिका एजेंसी की जांच के दायरे में है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने पत्रकार सौम्या विश्वनाथन की हत्या के मामले में दोष सिद्धि और उम्र कैद की सजा को चुनौती देने वाली चार दोषियों की अपील पर पुलिस को नोटिस जारी की है। इनमें से दो दोषियों ने निचली अदालत के आदेश को हाईकोर्ट में चुनौती दी है। उच्च न्यायालय ने सजा निलंबित करने का अनुरोध करने वाली याचिका पर प्राधिकारियों से जवाब भी दाखिल करने को कहा है। मामले पर अगली सुनवाई के लिए बारह फरवरी की तारीख तय की गई है। दिल्ली के महिला टी वी पत्रकार सौम्या विश्वनाथन की हत्या तीस सितंबर दो हज़ार आठ को दिल्ली के नेल्सन मंडेला मार्ग पर हुई थी। सौम्या नाइट शिफ्ट करके दफ्तर से अपने घर लौट रही थी। पुलिस को सौम्या की लाश उनकी कार में मिली थी। दो हज़ार बाईस में गुजरात के खेड़ा में मुस्लिम युवकों को खंभे से बांधकर पीटने वाले चार पुलिसकर्मियों को चौदह दिन की कैद के आदेश पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगाई। गुजरात हाईकोर्ट ने इस मामले में दोषी चार पुलिसकर्मियों को चौदह दिन की सजा दी थी। इसके खिलाफ दोषियों ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी अपील सुनवाई के लिए स्वीकार की है। और केंद्रीय जांच ब्यूरो ने संसद से निष्कासित महुआ मोइत्रा के पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले में वकील जय अनंत को पच्चीस फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया है। सी बी आई इस मामले में शुरुआती जांच कर रही है।
और अब देखते हैं व्यापार जगत से जुड़ी हुई कुछ खास खबरें। और भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट बन गया है। भारत ने हांगकांग को पछाड़कर पहली बार टॉप फोर में जगह बनाई है। भारतीय एक्सचेंज पर लिमिटेड शेयर्स की कंबाइंड वैल्यू चार दशमलव तीन तीन ट्रिलियन डॉलर पहुंच गई है, जबकि हांगकांग के शेयर मार्केट की वैल्यू चार दशमलव दो नौ ट्रिलियन डॉलर रह गई है। इससे लगभग आधा चार वर्षों में आया है। इस तरह भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा इक्विटी मार्केट बन गया है। भारतीय स्टॉक मार्केट पांच दिसंबर को पहली बार चार ट्रिलियन डॉलर के पार पहुंचा था। इनमें से करीब दो ट्रिलियन डॉलर भारत में पिछले चार साल में जोड़े हैं। भारत दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ रही इकोनॉमी के साथ ही आर्थिक सुधारों ने भी भारत को दुनिया भर के निवेशकों का चहेता बना दिया है। अभी अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट है, इसकी वैल्यू पचास दशमलव आठ छह ट्रिलियन डॉलर है। चीन आठ दशमलव चार चार ट्रिलियन डॉलर के साथ दूसरे और जापान छह दशमलव तीन छह ट्रिलियन डॉलर के साथ तीसरे नंबर पर है। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय शेयर बाजार हांगकांग को पीछे छोड़कर वैश्विक स्तर पर चौथा सबसे बड़ा इक्विटी बाजार बन गया है। जिन निवेशकों ने पिछले बारह महीने में भारतीय शेयर बाजार में निवेश किया है उन्हें शानदार रिटर्न मिला है। हालांकि शेयर बाजार में उतार चढ़ाव जारी है। पिछले वर्ष दो हज़ार तेईस में शेयर बाजार के निवेशकों को अच्छा मौद्रिक लाभांश मिला। भारत के दुनिया का चौथा सबसे बड़ा स्टॉक मार्केट बनने पर वैल्यू रिसर्च के सी ई ओ धीरेन्द्र कुमार ने कहा है कि भारतीय बाजार दुनिया भर में अकेला बाजार है जो इस तरह की वृद्धि दिखा रहा है।
जिस तरह से हमारा बाज़ार हमारे निवेशक हमारे निवेशकों के पैसा लगाने की वजह से बढ़ रहा है और भारतीय बाज़ार दुनिया में अकेला बाज़ार है जो इस तरह की वृद्धि दिखा रहा है, क्योंकि हमारी कंपनियां उस रफ्तार से बढ़ रही हैं। कंपनियों के बढ़ने के लिए या स्टॉक मार्केट में वृद्धि होने के लिए ज़रूरी है कि कंपनियों की आमदनी बढ़ रही हो, कंपनियां बढ़ रही हों जो कि कमाती हों, आमदनी बढ़ जिनका बढ़ रहा हो और वो लिस्टेड हों। ये दोनों में ही भारी वृद्धि हो रही है। It's like it's a beginning of good times for India. It's a long awaited good times of India based on multiple things. So invest in equity market, diversify your investment, be a steady regular investor, and don't get scared by the market's volatility, because markets will remain volatile. You have to think a long-term view, take a long-term view, and you know, you know, keep investing and keeping your calm.
तो ये थी व्यापार की बात और अब देखते हैं खेल जगत की खबरें।
और खेल जगत की खबरें लेकर हाजिर हैं गौरव हमारे साथ। स्वागत है गौरव आपका, क्या कुछ है महत्वपूर्ण खेल जगत में आज?
शुक्रिया निखिल। और खेल जगत में शुरुआत करेंगे खेलो इंडिया यूथ गेम्स की खबरों के साथ, जहां पर तमिलनाडु में चल रहे खेलो इंडिया यूथ गेम्स के स्क्वैश प्रतियोगिता के पुरुष वर्ग में मध्य प्रदेश के तनवीर सिंह मुद्रा ने स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। वहीं उत्तर प्रदेश के आर्यन प्रताप सिंह ने दूसरा स्थान हासिल किया।
तो यानी कि अगर ये मुकाबला
खेलो इंडिया यूथ गेम्स की ये प्रतियोगिता जो है का छठा संस्करण जो है वो तमिलनाडु में आयोजित हो रहा है। तमिलनाडु के चार शहर जो हैं वो इन गेम्स की मेजबानी कर रहे हैं।
शिवेन वर्सेस अर्नव दत्ता, ये सेमीफाइनल्स, बॉयज का सेमीफाइनल और पहला।
वहीं महिला वर्ग की बात करें तो यहां पर तमिलनाडु की पूजा आरती ने बाजी मारते हुए स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। प्रतियोगिता का रजत पदक महाराष्ट्र की निरुपमा दुबे के नाम रहा। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में खिलाड़ियों का दमदार प्रदर्शन देखने को मिल रहा है। इन खेलों में योगासन और मलखम जैसे स्वदेशी खेलों की भी धूम देखने को मिल रही है। खेलो इंडिया का ये मंच युवा खिलाड़ियों को न केवल खेल कौशल को उनको प्रदर्शित करने का मौका दे रहा है, बल्कि यहाँ खिलाड़ियों की हर जरूरत का भी ध्यान रखा जा रहा है।
खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस की मेजबानी कर रहे देश के दक्षिणी छोर पर स्थित तमिलनाडु के खिलाड़ी हर कसौटी पर खुद को सामने रख रहे हैं। इन खिलाड़ियों में आत्मविश्वास और जीत का जुनून मैदान पर साफ नजर आता है। वहीं स्वदेशी खेल योगासन में इस संस्करण का पहला स्वर्ण पदक जीतकर मेजबान प्रांत के खिलाड़ियों ने हर किसी का ध्यान अपनी ओर खींचा, तो वहीं अन्य खेलों में भी खिलाड़ियों का जोश साफ नजर आ रहा है।
खेलो इंडिया हमारे करियर में हमें बहुत हेल्प करता है, क्योंकि अब ये थोड़े लेवल इस लेवल से हम खेलेंगे तो इससे अपर वो बड़े लेवल के लिए जाएंगे खेलने के लिए, जैसे जूनियर, सीनियर, नेशनल गेम्स, अलग अलग एशियाड के लिए भी जाएंगे, मतलब अलग अलग गेम होंगे। तो हमें खेलो इंडिया इसलिए मदद करता है कि यहाँ से हम अपना अच्छा मैच करें, अच्छा प्रदर्शन करें तो आगे भी हमारा सिलेक्शन होगा।
Um, we are very proud to participate in Khelo India, and first time Khelo India has been hosted in Tamil Nadu.
Tamil Nadu न केवल युवा खिलाड़ियों के खेल प्रतिभा, उनके खेल कौशल और क्षमता को साबित करने में अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास कर रहा है, बल्कि मेजबान राज्य इन खेलों में नया अध्याय भी जोड़ रहा है। तमिलनाडु के जुड़वा भाई देवेश और सर्वेश ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स दो हज़ार तेईस में तमिलनाडु के लिए योगासन में पहला स्वर्ण पदक हासिल किया। इसके साथ ही ये जोड़ी खेलो इंडिया के योगासन में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली जुड़वा जोड़ी बन गई।
I'm very much happy for both uh, state government and central government. They have provided uh, support for the sports persons and uh, the kids like this. And uh, the same thing, uh, we want to thank our Chief Minister as well as PrimeMinister for their initiative for all the sports persons.
Tamil Nadu पहली बार खेलो इंडिया गेम्स की मेजबानी कर रहा है। मेजबान राज्य का ध्यान महिला सशक्तिकरण पर भी केंद्रित है। महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी वीरा मंगई को एक मस्कट के रूप में चुनना परिवर्तन और महिलाओं को अधिक शक्ति देने का प्रतिबिंब है।
Yes, while she is carrying the gold medal, I, I will th- I, I would dream like this. I should carry a gold medal, Olympic gold medal. I would try.
Khelo India scheme देश में खेलों को बढ़ावा देने और खिलाड़ियों को जमीनी स्तर पर तलाशने की दिशा में केंद्र सरकार का एक अहम कदम है। इन खेलों में उपलब्ध कराई जा रही उच्च स्तरीय सुविधाएं भी खिलाड़ियों को एक नया अनुभव दे रही हैं, जिनका असर आज अंतर्राष्ट्रीय स्पर्धाओं में भी साफ नजर आता है। दीपिका महतो की रिपोर्ट, चेन्नई।
तो वाकई खेलो इंडिया के हर रंग जो है वो तमिलनाडु में देखने को मिल रहा है। तमिलनाडु में आयोजित हो रहे खेलो इंडिया यूथ गेम्स के छठे संस्करण में जूडो की प्रतियोगिता का रोमांच भी देखने को मिल रहा है, जहां हिमाचल के खिलाड़ी भी अपनी लोहा का प्रतिभा मनवा रहे हैं। चेन्नई में मौजूद हमारी संवाददाता दीपिका महतो ने हिमाचल प्रदेश की दो जूडो खिलाड़ियों अर्पिता और कृतिका से खास बात की।
कॉम्बैट स्पोर्ट जूडो भी खेलो इंडिया यूथ गेम्स का हिस्सा है, जो काफ़ी सारे यंग प्लेयर्स को, जूडोकास को एक अपॉर्चुनिटी दे रहा है। फिलहाल हमारे साथ महिला खिलाड़ी हिमाचल से मौजूद हैं। DDNews से खास बातचीत करने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। खेलो इंडिया में पार्टिसिपेट कर रहे हैं आप और आपको अभी ट्रेनिंग करते हुए दो साल हुए हैं। ये प्लेटफॉर्म कितना ज़रूरी है आपके लिए?
ये प्लेटफॉर्म मतलब हमें मिला तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है, यहीं से शुरुआत होती है एंड ये हमारे लिए काफ़ी नया बिगनिंग है हमारी ये।
जिस तरीके से नए खिलाड़ी आ रहे हैं यहाँ पर, आपको उनसे सीखने को क्या मिल रहा है?
अ, बहुत बड़े खिलाड़ी हैं वो, एक्सपीरियंस है उनके साथ प्रैक्टिस करके एक्सपीरियंस मिल रहा है, मोटिवेट हो रहे हैं, अ, अच्छा लग रहा है।
और जिस तरीके की फैसिलिटीज़ आपको अभी तक खेलो इंडिया में देखने को मिली है, जिस तरीके का आपको इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है और साथ में आपका रहना, वो सब कैसा लगा?
फैसिलिटीज़ यहाँ पे काफ़ी अच्छी हैं, मतलब काफ़ी अच्छा माहौल है और मतलब अच्छा लग रहा है यहाँ पे।
और साथ ही साथ इतने सारे कोचेज़ हैं, टेक्निकल ऑफिसर्स हैं, उनके साथ उन उन लोगों का जो आप लोगों को एक्सपोजर मिल रहा है, जिस तरीके की ट्रेनिंग की आपको टिप्स या गाइडलाइंस मिल रही हैं, वो आपको कहीं ना कहीं मदद कर रही हैं?
जी, ज़रूर कर रही हैं। हमारी प्रैक्टिस हम और अच्छे, हमारी टेक्निक्स अच्छी हो रही हैं, अ, हमें फ़ायदा हो रहा है इस चीज़ से और अच्छा है, हमें एक्सपीरियंस मिल रहे हैं नए नए।
हिमाचल प्रदेश से खेलो इंडिया तक का सफ़र कितना मुश्किल था?
बहुत मुश्किल है, हिमाचल में भी काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स हैं जो बाहर प्रैक्टिस करते हैं और हम लोग करते हैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जो अभी एक साल हुआ है उसे खुले हुए, तो वो हमें सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म मिल गया है जिससे हम आगे बढ़ रहे हैं।
दो नए खिलाड़ी तैयार है हिमाचल का नाम रोशन करने के लिए, क्या एम है आगे आपका?
जूडो में ही करना है आगे, इंटरनेशनल तक खेलना है, ओलंपिक खेलना है। अभी तो काफ़ी है, बहुत मेहनत करनी है अभी।
तैयार हैं आप?
जी हाँ, हम आगे तक जाएंगे, इंडिया का नाम करें।
आप दोनों को बहुत बहुत शुभकामनाएं उसके लिए। तो ये थी जुडोकास जो तैयार हैं अब हिमाचल का नाम रोशन करने के लिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे, चाहते हैं कि इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाए और बहुत अच्छा परफॉर्म करे, जिसके लिए खेलो इंडिया काफ़ी मददगार भी साबित हो रहा है उनके लिए। कैमरा पर्सन सेंथिल के साथ दीपिका, DDNews Chennai.
तो वाकई खेलो इंडिया का जो मंच है वो युवा खिलाड़ियों को एक मौका भी दे रहा है और साथ ही साथ मौके के साथ साथ जो यहाँ की जो सुविधा है वो भी अपने आप में खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का अनुभव जो है वो करवा रही है। बहरहाल खेल जगत की खबरों में फिलहाल इतना ही। निखिल, बाकी खबरों के लिए।
बहुत धन्यवाद गौरव, इन खबरों को हमारे दर्शकों के साथ साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया। और अब बात उन खबरों की जो दुनिया भर में सुर्खियों में छाई हुई हैं। टेस्ला के संस्थापक और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के मालिक एलन मस्क ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता की वकालत की है। उन्होंने यू एन एस सी की आलोचना करते हुए कहा कि इस समूह में भारत के पास स्थायी सीट न होना समझ से परे है। मस्क एक अमेरिकी इजराइल बिजनेसमैन माइकल आइजनबर्ग की एक पोस्ट का जवाब दे रहे थे। माइकल ने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटरेस के उस बयान पर लिखा था जिसमें यू एन चीफ ने अफ्रीका के लिए स्थायी सीट का समर्थन किया था। विरोध में माइकल ने कहा कि और भारत के बारे में क्या कहेंगे? उन्होंने कहा कि अच्छा यह होगा कि इस यू एन को भंग कर दें और नए असली नेतृत्व के साथ यू एन फिर से अस्तित्व में आए। इसके जवाब में मस्क ने एक्स पर पोस्ट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि एक समय पर संयुक्त राष्ट्र संस्थाओं में सुधार की जरूरत होगी। समस्या यह है कि जिसके पास ज्यादा पावर है वे उसे छोड़ना नहीं चाहते हैं। धरती पर सबसे ज्यादा आबादी वाले देश होने के बावजूद भारत को सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट न मिलना समझ से परे है। अफ्रीका को सामूहिक रूप से एक स्थायी सीट मिलनी चाहिए। तो mid day prime के इस अंक में बस इतना ही। हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।